मैं संजय गंगवार आपके अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म pathshala 247 पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। बेटा आज हम एक ऐसा टॉपिक लेकर आए हैं जिससे हर बार बोर्ड परीक्षा में क्वेश्चन 101% पूछा जाता है और इस बार 2025 के पेपर में भी इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन हर हाल में पूछा जाएगा। तो इस क्लास को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि ये वाला क्वेश्चन अगर आप यहां पर देख लेते हैं तो फिर आप बोर्ड परीक्षा में बिल्कुल गलत नहीं करेंगे। क्लियर? ठीक है। तो क्वेश्चन कौन सा है बेटा कि रूट थ्री और रूट फाइव इस प्रकार से और भी संख्याएं होती हैं, उनके बारे में कहा गया है कि अपरिमेय संख्या है या नहीं है। अक्सर पेपर में क्वेश्चन पूछा जाता है कि निम्नलिखित संख्याओं में कौन सी संख्या अपरिमेय संख्या या परिमेय संख्या, ये ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है। इसके अलावा सब्जेक्टिव में यानी पूरा प्रूव करने वाला क्या आता है, सिद्ध कीजिए कि रूट टू एक अपरिमेय संख्या है। इसी प्रकार का क्वेश्चन हर बार बेटा पेपर में पूछा जाता है। अब आपके पेपर में चाहे रूट टू लिखा हो, चाहे रूट थ्री लिखा हो, चाहे रूट फाइव लिखा हो, सब इसी पर आधारित रहते हैं। क्लियर? तो मैं आपको बहुत ध्यान से इसको समझना, मैं आपको इसका कंप्लीट तरीका बताता हूं कैसे कैसे इसे सॉल्व करते हैं। सबसे पहला काम क्या करते हैं, माना, इसे मान लो, माना रूट टू एक परिमेय संख्या है। कैसी संख्या है बेटा? ये परिमेय संख्या है, मैंने ये मान लिया। माना रूट टू एक परिमेय संख्या है, मैंने ये मान रखा है यहां पर। क्लियर? ठीक है। माना रूट टू एक कैसी संख्या है, तो हम कहेंगे परिमेय संख्या है। क्लियर? पहली बात होगी। अगर रूट टू एक परिमेय संख्या होगी तो इसे पी बटे क्यू लिख लो। अगर देखो परिमेय संख्या कोई होती है तो उसे क्या लिख सकते हैं, पी बटे क्यू लिख सकते हैं। यहां पर जो पी और क्यू है, पी तथा क्यू सह अभाज्य पूर्णांक, सह अभाज्य पूर्णांक हैं। और संग में एक बात इंपॉर्टेंट है, क्यू जो है वो कुछ भी हो सकता है, वो जीरो के बराबर नहीं हो सकता है। पहली बात क्लियर होगी? ठीक है, ध्यान से देखो, रूट टू एक परिमेय संख्या, पहली बात हो गई। दूसरी क्या है कि रूट टू बराबर पी बटे क्यू, और पी और क्यू कैसे सह अभाज्य हैं, आपस में कट नहीं रहे हैं, और कैसे हैं, पूर्णांक भी हैं। क्लियर? पहली बात हो गई। अब यहां से हम लोग इसका क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो पी बराबर कितना आ जाता है, तो हम कहेंगे रूट टू क्यू आ जाता है। पी बराबर क्या आ जाता है, रूट टू क्यू आ जाता है। अब यहां पर लिखेंगे वर्ग करने पर, क्या करने पर बाबू, तो हम कहेंगे वर्ग करने पर। और ये बात आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि दोनों तरफ जब हम लोग वर्ग करते हैं तो वैल्यू कैसे आती है, तो आती है पी का स्क्वायर बराबर रूट टू क्यू का होल स्क्वायर, ऐसे आएगा। ठीक है, अब यहां से सॉल्व करो तो ये आ जाएगा पी स्क्वायर और रूट टू का स्क्वायर आता है टू और ये हो जाता है क्यू स्क्वायर। यहां तक बेटा किसी को दिक्कत? सबसे पहले रूट टू को हमने एक परिमेय संख्या मान लिया, इसे परिमेय संख्या मानने के बाद रूट टू बराबर पी बटे क्यू लिख लिया, पहली बात होगी।
तो रूट टू बराबर पी बटे क्यू है, तो इसमें क्रॉस मल्टीप्लाई कर तो पी बराबर रूट टू क्यू आ गया। यहां पर इसका वर्ग कर देते हैं हम लोग, वर्ग करके वैल्यू आएगी पी स्क्वायर बराबर रूट टू क्यू का होल स्क्वायर आ जाएगी। क्लियर? ठीक है, तो पी स्क्वायर बराबर टू क्यू स्क्वायर हो गया। यहां से पी स्क्वायर बराबर कितना हो गया, तो हम कहेंगे रूट टू क्यू स्क्वायर का होल स्क्वायर था, तो ये वैल्यू आ जाएगी टू क्यू स्क्वायर आ जाएगी। अब यहां से बाबू हम लोग क्या करते हैं कि क्यू स्क्वायर का मान निकालो, जो कि वैल्यू किसके बराबर आ जाएगी, तो अगर क्यू निकालेंगे तो ये दो बटे में आ जाएंगे इधर को, तो वैल्यू बन जाएगी क्यू स्क्वायर बराबर पी स्क्वायर बटे दो। क्या वैल्यू बन जाएगी, तो हम कहेंगे सर वैल्यू हमारे लिए बन जाएगी, देखो ध्यान से क्या वैल्यू बन रही है, तो वैल्यू हमसे ये बन जाएगी, यानी क्यू स्क्वायर बराबर पी स्क्वायर बटे दो। अब आपको पता होना चाहिए जो पी स्क्वायर है वो किससे कट रहा है, दो से कट रहा है, साफ साफ दिख रहा है पी स्क्वायर बटे दो, और ये क्यू कैसा है, पूर्णांक है, तो ये क्यू का स्क्वायर एक पूर्ण संख्या आएगी, यानी पी स्क्वायर भी एक पूर्ण संख्या होनी चाहिए, और किससे कट रही है, दो से कट रही है। तो लिखेंगे चूंकि पी स्क्वायर दो से विभाज्य है, किससे विभाज्य है ये, तो कहेंगे सर ये दो से विभाज्य है। किससे विभाज्य है ये, तो हम कहेंगे दो से विभाज्य है, तब पी भी दो से विभाजित होगा। और यह बात आपको पता होना चाहिए, अगर किसी संख्या का स्क्वायर अगर कटता है किसी भी संख्या से, तो वो नॉर्मल भी उस संख्या से जरूर कटेगा। यानी किसी संख्या का p का स्क्वायर अगर दो से कट रहा तो p हर हाल में दो से कटेगा, ये ध्यान रखेंगे। बात आपको क्लियर है? ठीक है। यानी पहला हमको स्टेटमेंट मिल गया है कि p भी दो से क्या हो जाएगा हमारे लिए, विभाजित हो जाएगा। पहली बात क्लियर बेटा? ठीक है। अब आगे देखते हैं, <coughs> जो यहां पर वैल्यू आ रही है p, p बराबर टू के रख दो, रखने पर p बराबर ये टू कहां से आए, क्योंकि बटे में दो है तो इसलिए टू के मान लेंगे इसे, तो p बराबर टू के रखने पर रखो बेटा। अब इसी में रख देता हूं मैं डायरेक्टली, तो क्यू स्क्वायर बराबर कितना आ जाएगा हमारे लिए, या इसमें ना रख के मैं यहां रख लेता हूं ऐसे करके, इस वाले में पी स्क्वायर बराबर कितना है, टू क्यू स्क्वायर है, यानी पी स्क्वायर बराबर टू क्यू स्क्वायर है। हम यहां भी रख सकते, कहीं भी रख सकते हैं, वैसे कोई दिक्कत नहीं है, मैंने इस वाले में रख दिया। तो पी की जगह रखेंगे टू के का होल स्क्वायर बराबर टू क्यू स्क्वायर, तो ये आ जाएगा फोर के स्क्वायर बराबर टू क्यू स्क्वायर। कितना आ जाएगा बेटा हमारे लिए, तो कहेंगे फोर के स्क्वायर बराबर टू क्यू का होल स्क्वायर आ जाएगा। क्लियर? ठीक है, यानी टू क्यू स्क्वायर आ जाएगा। अगले पेज पर इसी को कॉपी कर लेते हैं और वैल्यू है बाबू हमसे फोर के स्क्वायर बराबर टू क्यू स्क्वायर। क्लियर? अब यहां से के स्क्वायर की वैल्यू निकालो, के स्क्वायर की वैल्यू निकालो, तो वैल्यू कितनी आएगी, टू क्यू स्क्वायर बटे में कितना आ जाएगा, तो कहेंगे चार आ जाएगा। ये वाला चार बेटा कहां पर आ जाएगा, बटे में आ जाएगा। ये वाला चार कहां पर आ जाएगा, बटे में आ जाएगा। क्लियर?
अब यहाँ से देखो के स्क्वायर कितना आएगा, दो से चार कट जाएगा तो वैल्यू आएगी क्यू स्क्वायर बटे दो आ जाएगी। वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे लिए, तो कहेंगे क्यू स्क्वायर बटे दो आ जाएगी। क्लियर? ठीक है, यहाँ तक की बात सबको क्लियर है। यानी के स्क्वायर बराबर क्यू स्क्वायर बटे दो आ गया। अभी अभी मैंने आपको बताया कि अगर ये वैल्यू दो से कट रही होती है तो नॉर्मल भी दो से कटता है। यहाँ पर भी सेम है, क्यू स्क्वायर किससे कट रहा है, क्यू दो से कट रहा है। चूँकि क्यू स्क्वायर दो से विभाजित है, क्यू स्क्वायर किससे विभाजित है बाबू हमारे लिए, तो कहेंगे दो से विभाजित है, तब क्यू भी दो से विभाजित होगा, क्यू भी दो से विभाजित होगा। दूसरी बात हमारे लिए पता चल गई, हाँ सर पता चल गई, यही तो हम बहुत देर से चाह रहे थे, ये हमको किसी भी प्रकार से पता चल जाता, तो हमें पता चल गया ये किससे कट रहा है, दो से कट रहा है। दो बातें क्लियर, ये भी दो से कट रहा है और पी भी दो से कट रहा है, यानी अब क्या लिखेंगे, पी तथा क्यू, अतः पी तथा क्यू दो से विभाज्य हैं, अर्थात पी तथा क्यू भाज्य संख्याएँ हैं। कैसी संख्याएँ हैं? अगर ये दोनों संख्याएँ दो से कट रही हैं, इसका मतलब ये कैसी संख्या है, तो हम कहेंगे भाज्य संख्याएँ हैं। यानी P और Q किससे कट रही हैं, दो से। इसका मतलब क्या है, P तथा Q क्या है, भाज्य संख्याएँ हैं। और P तथा Q क्या है, अभाज्य माना था हमने, यहां क्या मान के चले थे, अभाज्य। तो लिखेंगे हम लोग यहां पर जो हमारी कल्पना के विपरीत है, जो हमारी कल्पना के विपरीत है, हमारी कल्पना के क्या है, विपरीत है। अगर ये पूरी कहानी हमारी कल्पना के विपरीत है, इसका मतलब ये होता है अतः रूट टू एक परिमेय संख्या ना होकर, परिमेय संख्या ना होकर एक अपरिमेय संख्या है। कैसी संख्या है? एक अपरिमेय संख्या है। और यही हमको सिद्ध करना था। तो यहाँ पर रूट टू कैसी संख्या निकल कर आ गई, एक परिमेय संख्या ना होकर कैसी संख्या है, अपरिमेय संख्या है। अब आपको सारी बातें क्लियर हो गई बेटा। जल्दी से एक बार बताओ मुझे, यहाँ तक कोई डाउट हो तो जल्दी से आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको कोई भी डाउट नहीं है, ये हमको सिद्ध करना था और ये हमने बेटा यहाँ पर क्या कर दिया है, सिद्ध कर दिया है।
बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका एक एक स्टेप आप रट लेना चाहें, इसको समझ समझ के बिल्कुल कंप्लीटली तरीके से आपको आना चाहिए। अगर ये वाला क्वेश्चन आपको अच्छे से आ गया तो फिर क्वेश्चन में कोई दिक्कत परेशानी नहीं होने वाली आपको। क्लियर? ठीक है। इसी पर आधारित मैंने एक क्वेश्चन आपके सामने और लिखा है ताकि आपसे किसी प्रकार से कोई गलती ना हो। इसी पर आधारित एक क्वेश्चन मैंने और लिखा है ताकि आपसे कोई भी स्टेप मिस ना हो जाए, ये ध्यान रख लेना, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मैं फिर से क्वेश्चन बताता हूं और होमवर्क में भी क्वेश्चन दूंगा, तो लास्ट में मैंने होमवर्क के लिए क्वेश्चन दे रखे हैं, उनको भी आप लोगों को खुद से सॉल्व करना, ये ध्यान रखेंगे। कैसे? अब तो आपको ये आसान लगेगा, कैसे ध्यान से सुनना। माना, सबसे पहले तो हम लोग मान लेते हैं, माना रूट थ्री कैसी संख्या है? माना रूट थ्री एक परिमेय संख्या है। रूट थ्री एक परिमेय संख्या है। सभी को बात क्लियर होगी? माना रूट थ्री एक परिमेय संख्या है। कैसी संख्या बाबू हमसे? तो हम कहेंगे परिमेय संख्या दे रखी है। अगर ये परिमेय संख्या तो रूट थ्री बराबर पी बटे क्यू, जहां पर पी तथा क्यू सह अभाज्य पूर्णांक, सह अभाज्य पूर्णांक। और एक कंडीशन क्या होती है, क्यू क्या नहीं होना चाहिए, तो हम कहेंगे सर क्यू जो है वो कुछ भी हो सकता है बट जीरो नहीं हो सकता। बात याद रखेंगे, क्यू कुछ भी हो सकता है बट जीरो नहीं हो सकता, ध्यान रखेंगे। पहली बात हो गई। ये तो लास्ट वाला ही हमने कॉपी कर दिया क्योंकि क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, हर बार पूछा जाता तो इस बार भी पेपर में पूछा जाएगा। अब चाहे रूट टू पूछ ले, चाहे रूट थ्री पूछ ले, चाहे रूट फाइव पूछ ले, तरीका सबका सेम है, ये ध्यान रखेंगे। क्लियर? ठीक है। अब आते हैं ध्यान से, क्या है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो P बराबर ये हो जाएगा रूट थ्री क्यू। P बराबर कितना हो जाएगा, तो हम कहेंगे रूट थ्री क्यू हो जाएगा यहां से। अब यहां से लिख देंगे वर्ग करने पर, क्या लिख देंगे बाबू हम लोग, तो कहेंगे वर्ग करने पर। अब वैल्यू देखो कितनी आएगी, पी स्क्वायर बराबर रूट थ्री क्यू का होल स्क्वायर, पी स्क्वायर बराबर रूट थ्री क्यू का स्क्वायर। अब यहां से देखो पी स्क्वायर रूट थ्री का होता थ्री और ये हो जाता क्यू स्क्वायर, तो पी स्क्वायर बराबर थ्री क्यू स्क्वायर आ गया। कोई दिक्कत? ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है यहां तक। इसी लाइन को यहां पर कॉपी कर लेते हैं, पी स्क्वायर बराबर थ्री क्यू स्क्वायर। अब यहां से क्यू स्क्वायर निकालो तो वैल्यू कितनी आएगी, तो कहेंगे पी स्क्वायर बटे तीन आ जाएगी। बहुत सही, ये बात तो आपको पता चल गई बहुत अच्छे से। कोई दिक्कत किसी को? यानी क्यू स्क्वायर बराबर पी स्क्वायर बटे तीन, यानी पी स्क्वायर किससे विभाजित होगा, तीन से। किससे विभाजित होगा, तीन से। इसका मतलब क्या हुआ, पी भी तीन से विभाजित होगा। किसी संख्या का स्क्वायर अगर कटता है तो वो नॉर्मल बिना स्क्वायर के भी वो संख्या उस संख्या से कट जाती है। यहां लिखेंगे अतः पी स्क्वायर तीन से विभाज्य है, विभाज्य है मतलब कट रहा है। तब तब क्या होगा बाबू, ध्यान से सुनना, तब पी भी तीन से विभाज्य है, तब पी भी क्या होगी बेटा हमारे लिए, तो हम कहेंगे तीन से विभाजित हो जाएगी। तब पी भी तीन से क्या हो जाएगी हमारे लिए, तो हम कहेंगे विभाजित हो जाएगी। पहली बात क्लियर, ठीक है। अब यहां पर पी आया था, इसी पी को हम लोग मान लेते हैं, इसी पी को क्या कर लेते हैं हम लोग, मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं, ध्यान से सुनना। माना पी बराबर, तो मैंने कहा था के करके मानते हैं, यहां कौन सी वैल्यू आती है, यहां बटे में तीन आ रहा था तो यहां पर थ्री के मानेंगे। अगर यहां बटे में दो था तो टू के मानते, पांच होता तो फाइव के मानते, सात होता तो सात के मानते। बात क्लियर? बिल्कुल सर क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। अब अब इसका मान चाहे यहां रख दो, चाहे यहां रख दो, चाहे यहां रख दो, कहीं भी रख दो। तो मैंने इसमें रख देता हूं पी स्क्वायर बराबर थ्री क्यू स्क्वायर में रख देता हूं। किसमें रख देता हूं, तो पी स्क्वायर बराबर थ्री क्यू स्क्वायर। पी की जगह आप थ्री के रख दो तो वैल्यू आएगी थ्री के का स्क्वायर बराबर थ्री क्यू स्क्वायर। कितना आ जाएगा बेटा हमारे लिए, तो कहेंगे थ्री के का स्क्वायर बराबर टू थ्री क्यू स्क्वायर। यहां पर देखो होल स्क्वायर है, यहां पर क्यू बाहर अलग है। अगले में देखते हैं थ्री के का स्क्वायर कितना हो जाता है, नाइन के स्क्वायर, और इधर कितना आ गया थ्री क्यू स्क्वायर। तो यहां से के स्क्वायर बराबर आ जाएगा थ्री क्यू स्क्वायर बटे नाइन। बहुत बढ़िया, तीन से नौ काट दो तो वैल्यू आएगी क्यू स्क्वायर बटे तीन। बस इसी की हमको तलाश थी, मिल गई, बहुत बढ़िया। अब यहां से देखते हैं बाबू क्या आ रहा है हमारे लिए। यहां से एक बार फिर से देखते हैं वही पुरानी कहानी जो हम लोग अभी तक समझ रहे थे, यानी क्यू स्क्वायर तीन से कट रहा है, चूंकि क्यू स्क्वायर तीन से विभाज्य है, तब क्यू भी तीन से विभाजित होगा, विभाज्य होगा या विभाजित होगा। बस यही हम कहानी में चाह रहे थे ट्विस्ट, वो हमको मिल गया है। देखो ध्यान से, बड़ा गौर से, यानी क्यू भी किससे विभाजित हो रहा है, तीन से विभाज्य हो रहा है। और इससे पहले हम लोगों ने क्या लिखा है, पी भी तीन से विभाजित हो रहा है, यानी हमने यह भी सिद्ध कर दिया कि पी तीन से कट रहा है और यह भी सिद्ध कर दिया क्यू तीन से कट रहा है। अब यहां पर लिखते हैं अतः पी तथा क्यू तीन से विभाजित हैं, अर्थात इसका मतलब क्या है, तो कहेंगे अर्थात पी तथा क्यू भाज्य संख्याएं हैं। कैसी संख्याएं हैं, तो कहेंगे भाज्य संख्याएं हैं।
ये कौन सी संख्या है? तो कहेंगे भाज्य संख्याएँ हैं। अब एक बार बड़ा गौर से देखो बाबू, हम लोगों ने यहाँ पर P और Q को क्या माना है? अभाज्य संख्याएँ माना हमने। क्या माना है? अभाज्य संख्या है। अब यहाँ वाले में क्या निकल कर आया? भाज्य संख्या है। तब लिख देंगे यहाँ पर जो हमारी कल्पना के विपरीत है, जो हमारी कल्पना के विपरीत है, कल्पना के क्या है? विपरीत है। हमने माना था अभाज्य, यहाँ पर कैसी निकल कर आई है? भाज्य। जो हमारी कल्पना के क्या दे रखा है बेटा? विपरीत दे रखा है। अतः अतः क्या होगा? अतः रूट तीन एक परिमेय संख्या ना होकर, परिमेय संख्या ना होकर एक अपरिमेय संख्या है, एक अपरिमेय संख्या है। है ना कि रूट तीन एक परिमेय संख्या ना होकर कैसी संख्या है? तो हम कहेंगे अपरिमेय संख्या है। और यही बाबू हमको क्या करना था? देखो गौर से, तो कहेंगे सर यही हमको सिद्ध करना था, यही बाबू हमको क्या करना था? तो हम कह देंगे सिद्ध करना था। जल्दी से बताओ, मन में कोई डाउट किसी के? अब डाउट नहीं होना चाहिए किसी के भी दिमाग में, हाँ या ना? बोलो, ठीक है। मगर इसके अलावा कई बार इस प्रकार का भी क्वेश्चन पूछ लेता है, तो वो भी मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। मैंने कहा था ना, इस पर आधारित कोई भी क्वेश्चन पूछेगा बोर्ड परीक्षा में आपका कभी भी गलत नहीं होगा, क्योंकि आज मैं आपको इसको कंप्लीट कराने वाला हूँ। और ये लॉन्ग क्वेश्चन में आता, शॉर्ट क्वेश्चन में नहीं आता, तो आपको ज्यादा नंबर देकर जाएगा, है ना? ठीक है। अब यहाँ पर लिखा है टू माइनस रूट थ्री लिखा गया है। क्या लिखा गया बाबू? टू माइनस रूट, और ये तो उससे भी आसान होता पुराने वाले से। इसे कैसे करते हैं, ध्यान से सुनना। यहाँ भी मान लेते हैं, माना टू माइनस रूट थ्री एक परिमेय संख्या है। कहानी वही है हमारे पास। हमने कैसी संख्या मान ली? तो हमने कहा सर परिमेय संख्या मान ली है। हमने इसे कैसा मान लिया है? तो कहेंगे सर परिमेय संख्या मान लिया है। अगर इसे परिमेय संख्या मानेंगे हम लोग तो इसे p बटे क्यू लिख सकते हैं। फिर वही पुरानी कहानी कि p बटे क्यू लिख सकते हैं, तो p और q कैसे होने चाहिए? तब यहाँ पर आएगा p तथा q सह अभाज्य पूर्णांक है। और यहाँ भी शर्त है q किसके बराबर नहीं होना चाहिए, तो कहेंगे ज़ीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। तो दो माइनस रूट थ्री बराबर p बटे क्यू आ गया ऐसे करके।
बोलो, क्लियर? ठीक है। अब यहां पर बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं, अब क्या करें सर, कौन सी वैल्यू किधर किधर ले जाएं। तो एक बात आपको दिमाग में रखनी है, वो ये है कि एक तरफ अंडर रूट वाला हिस्सा जरूर रखना है, एक तरफ अंडर रूट जरूर रखना है, बस बस एक तरफ अंडर रूट करना। आपको कैसे करोगे, तो मैं यहां से माइनस के रूट थ्री यहां पर है, बाकी हिस्सा उधर ले जाऊं तो p बटे q माइनस के टू आ जाएगा, बिल्कुल सर आएगा ये, है ना, ऐसे ही आएगा सर, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। तो माइनस रूट थ्री बराबर यहां पर इसका लासा ले लो, बटे में आ जाएगा क्यू, तो ऊपर कितना आ जाएगा, तो p माइनस टू क्यू आ जाएगा। सर लासा लेंगे तो two Q p minus two Q बटे क्यू आ जाएगा, कितना आ जाएगा, तो हम कहेंगे p माइनस टू क्यू बटे क्यू आ जाएगा। अब ये माइनस को भी उधर ले जाओ तो वैल्यू आएगी रूट थ्री बराबर, इस माइनस की गुणा इधर वाले में कर देना है पूरे में, तो ये ऐसे समझ लो p minus p minus two Q बटे क्यू आ जाएगा, ये ऐसी तो आएगा। और इस वाले को बेटा हम लोग क्या लिख सकते हैं वो सुनते हैं, माइनस के अंदर गुणा कर देते हैं तो वैल्यू आती है रूट थ्री बराबर टू क्यू माइनस पी बटे क्यू आ जाएगा, टू क्यू माइनस पी बटे क्यू आ जाएगा। यानी जो हमारा टारगेट था, जो हमारा लक्ष्य था कि एक तरफ अंडर रूट रखना हमेशा, चाहे कुछ भी हो जाए, वो हमारा पूरा हो गया। यहां पर हमने अंडर रूट बेटा देखो एक तरफ रख दिया है, बाकी वैल्यू इधर आई है हमारे लिए, देख के बताओ। और हमें कुछ भी यहां पर वैल्यू लिखी गई हो, हमें करना यही है कि अंडर रूट को एक तरफ और बाकी को एक तरफ ले जाते हैं बस, और ऐसे करके वैल्यू निकाल लेते हो, ये वैल्यू हमारे लिए निकल कर आ गई है। अब एक बात सोचने वाली बात है, हमने P और Q को क्या माना है, P और Q को क्या माना है, सहअभाज्य पूर्णांक माना है। अगर पूर्णांकों को आपस में जोड़ें घटाएं किसी से गुणा करें, हमेशा पूर्णांक रहते हैं। क्या रहते हैं, हमेशा पूर्णांक रहते हैं। तब ऐसे लिखेंगे, चूंकि टू क्यू माइनस पी ऊपर वाला ये वाला तथा नीचे वाला है क्यू, कैसे होंगे, पूर्णांक होंगे, क्योंकि P और Q भी पूर्णांक हैं। चूंकि टू क्यू माइनस पी तथा Q पूर्णांक होंगे, कैसे होंगे बेटा हमारे लिए, पूर्णांक होंगे। अगर ये पूर्णांक हैं तो सोचने वाली बात है, ये बवाल क्या होगा या ये वाला क्या होगा हमारे लिए, तब टू क्यू माइनस पी बटे क्यू भी पूर्णांक होगा, है ना। भी क्या होगा, पूर्णांक, या हम कह सकते हैं जब पूर्णांक है भी परिमेय संख्या होगा, परिमेय संख्या है। इसका मतलब है अगर ये दोनों पूर्णांक है तो ये बवाल क्या होगा या ये वाली संख्या क्या होगी हमारे लिए, परिमेय संख्या हो जाएगी। चलो मान लेते हैं ये परिमेय संख्या है, मान लेते हैं परिमेय संख्या है। तब एक बात और ध्यान से, अगर ये वाला परिमेय है बाबू, ये वाला, तो ये भी तो परिमेय संख्या होगी। भैया दोनों बराबर बराबर लिखे हैं, जब एक तरफ परिमेय है तो दूसरा भी तो परिमेय होगा, बिल्कुल सर, ठीक है। तब रूट थ्री भी परिमेय संख्या होगी, परंतु अब बात आई क्लियर, परंतु रूट थ्री एक अपरिमेय संख्या है। रूट थ्री कैसी संख्या? तो कहेंगे अपरिमेय संख्या है, परंतु रूट थ्री एक अपरिमेय संख्या, इसका मतलब जो हमने माना वो सब गलत माना है, है ना। फिर लिख देंगे जो हमारी कल्पना के विपरीत है, जो हमारी कल्पना के विपरीत है, हमारी कल्पना के क्या है, विपरीत है। अतः अतः two minus root three, two minus root three एक अपरिमेय संख्या है। कैसी संख्या? एक अपरिमेय संख्या है। और यही हमको सिद्ध करना था बाबू, और ये हमने सिद्ध कर दिया है। यही हमको सिद्ध करना था और हमने सिद्ध कर दिया है। इसमें दो इंपॉर्टेंट बातें, वो ध्यान से सुनना। सबसे पहले इसको परिमेय संख्या मान लेंगे, पी बटे क्यू लिख देंगे। पहली इंपॉर्टेंट बात, एक तरफ अंडर रूट रखेंगे, बाकी पूरे कहानी एक तरफ ले जाएंगे, और हम इस तरीके से बना लेंगे, एक अंडर रूट वाला एक तरफ, एक तरफ नॉर्मल हो गया। इधर वाले पी और क्यू हमने पूर्णांक माने हैं, तो ये टू क्यू माइनस पी और क्यू भी क्या होंगे हमारे लिए, पूर्णांक हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? पूर्णांक हो जाएंगे। अगर ये पूर्णांक है तो फिर ये वाला हिस्सा परिमेय संख्या होना चाहिए, क्योंकि पूर्णांक बटे पूर्णांक परिमेय संख्या होती है। अगर ये वाला परिमेय है तो फिर रूट थ्री भी परिमेय होना चाहिए, तो हमने वही लिखा, रूट थ्री भी परिमेय संख्या होगी, परंतु रूट थ्री कैसी संख्या है? एक अपरिमेय संख्या है। इसका मतलब हमारी कल्पना के सब विपरीत है, है ना। तो फिर क्या होगा, टू माइनस रूट थ्री, फिर एक अपरिमेय संख्या हो जाएगी। बात क्लियर? फिर भी अगर मन में कोई क्वेश्चन का डाउट रह गया तो एक क्वेश्चन मैं आपके सामने और लेकर आया हूं, ताकि ये क्वेश्चन आपका हर हाल में सौ परसेंट क्लियर हो जाए, कोई मन में डाउट ना रहे। बात क्लियर है? इसे भी मैं ही सॉल्व कराऊंगा और आपको होमवर्क के लिए भी क्वेश्चन दिए उन्हें आप प्रैक्टिस कर लेना। उसके बाद इस पांच छह नंबर से टेंशन फ्री हम लोग, ये हंड्रेड परसेंट हमारे नंबर हो गए फिर। क्लियर? ठीक है, देखते हैं कैसे। इसे भी सॉल्व करने का तरीका वही है, माना सिक्स प्लस रूट टू कैसी संख्या, एक परिमेय संख्या है। कैसी संख्या मान लेता हूं मैं, एक परिमेय संख्या है।
अब तो रट जानी चाहिए आपको, सिक्स प्लस रूट टू परिमेय संख्या, तो इसे पी बटे क्यू मान सकते हैं। इसे क्या मान सकते हैं हम लोग? तो कहेंगे सर पी बटे क्यू मान सकता हूं। पी और क्यू क्या होंगे? सहअभाज्य पूर्णांक होंगे। पी तथा क्यू क्या होंगे बाबू हमारे लिए? तो कहूंगा सह अभाज्य पूर्णांक। क्या होने चाहिए हमारे लिए? सह अभाज्य पूर्णांक। और क्यू जो है वो कुछ भी होना चाहिए बाबू, जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। पी और क्यू कुछ भी हो, पूर्णांक है, सहभाज्य है, और क्यू कुछ भी हो जाए जीरो नहीं होना चाहिए। ठीक है, अब ये कहानी निकल कर आ गई है ना। अब इसमें क्या करेंगे, प्लस करके लिखा गया। तो हमने एक बात आपको बताई है कि कुछ भी करो अंडर रूट वाला हिस्सा एक तरफ रहना चाहिए, बस इतनी सी कहानी है। तो यहां से रूट टू बराबर पी बटे क्यू माइनस सिक्स लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं? पी बटे क्यू माइनस सिक्स लिख सकते हैं। वही मैंने किया, मैंने कहा कुछ भी करो एक तरफ अंडर रूट वाला और बाकी सारी कहानी एक तरफ रहेगी। ठीक है बेटा, अब यहां से एलसीएम ले लो, तो रूट टू बराबर पी माइनस कितना हो जाएगा ये सिक्स क्यू बटे क्यू, यही तो होगा। अब पी और क्यू कैसे हैं? सह अभाज्य पूर्णांक हैं, तो दो पूर्णांकों को जोड़कर किसी से गुणा कर कर घटाकर वो पूर्णांक ही रहते हैं। इसका मतलब है ऊपर वाला और नीचे वाला पूर्णांक होगा। अतः चूंकि p माइनस सिक्स क्यू तथा क्यू पूर्णांक हैं, है ना, अगर पूर्णांक है तब p माइनस सिक्स क्यू बटे क्यू एक परिमेय संख्या है। अगर ये पूर्णांक है तो ये फिर कैसी संख्या होनी चाहिए? तो हम कहेंगे एक परिमेय संख्या है, है ना। अगर ये दोनों पूर्णांक हैं तो ये फिर कैसी संख्या होनी चाहिए? एक परिमेय संख्या होनी चाहिए। कैसी संख्या होनी चाहिए बाबू? ये एक परिमेय संख्या होनी चाहिए। ठीक है, परिमेय संख्या। अगर ये परिमेय है तो ये भी तो परिमेय होना चाहिए। बहुत शानदार। फिर रूट टू भी एक परिमेय संख्या होगी, तब रूट टू भी एक परिमेय संख्या होगी। कैसी होगी? रूट टू भी एक परिमेय संख्या होगी, मगर रूट टू परिमेय संख्या नहीं होती है। कैसी होती है? अपरिमेय संख्या होती है। फिर हम लोग लिखेंगे परंतु रूट टू एक अपरिमेय संख्या है, और ये अपने अभी सिद्ध भी कर लिया था। कैसी संख्या? एक अपरिमेय संख्या है। इसका मतलब हमने जो मान के चले थे वो सब गलत मान के चले। फिर लिख देंगे जो हमारी कल्पना के विपरीत है। क्या लिख देंगे? फिर लिख देंगे हम लोग जो हमारी कल्पना के विपरीत है, जो हमारी कल्पना के विपरीत है। कल्पना मतलब इमेजिन हमने जो किया था वो विपरीत है, उसके विपरीत है। कल्पना के क्या है बेटा? ये विपरीत है।
जो हमारी कल्पना के विपरीत है। इसका मतलब ये हो जाता है कि जो हम मान के चल रहे थे शुरू में, तब या अतः करके लिख देते हैं, अतः सिक्स प्लस रूट टू एक हमने परिमेय माना था, इसके विपरीत तो अपरिमेय होगी। अतः सिक्स प्लस रूट टू एक अपरिमेय संख्या है। कैसी है हमारे लिए? तो बाबू कहेंगे ये एक अपरिमेय संख्या है। और यही बेटा हमको प्रूफ करना था। देखो मैंने आपको परिमेय और अपरिमेय से रिलेटेड ये वाले चार क्वेश्चन समझा दिए हैं। अब हमसे बोर्ड परीक्षा में कतई कोई क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए और पूरे स्टेप टू स्टेप मैंने लिखवाए हैं ताकि आपको दिक्कत ना हो। आप इनका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इसके अलावा मैंने आपके लिए भी कुछ रखा है ताकि आपकी भी पता चले कि आपको कितना आ गया या कितना नहीं आया, कौन सा क्वेश्चन आप कर पा रहे हैं, कौन सा नहीं कर पा रहे हैं। इसके लिए बाबू मैं आपके लिए होमवर्क में लेकर आया हूं चार क्वेश्चन। होमवर्क आपके लिए नोट कर लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना इसका कि पहला क्वेश्चन हमको सिद्ध करके बताना है कि रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। क्या बताना हमको? कि रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। दूसरा हमको क्या बताना है? फाइव रूट सेवन एक अपरिमेय संख्या है, थ्री माइनस रूट थ्री एक अपरिमेय संख्या है और अगला है फोर प्लस रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। है ना? ये चारों क्वेश्चन बेटा आपको होमवर्क में करने हैं और इन क्वेश्चन को करने के बाद आप कमेंट में मुझे जरूर बताना कि हमने सर चारों कर लिए हैं। क्लियर? और फिर ये टॉपिक आपका बिल्कुल फिनिश हो जाएगा। और इस टॉपिक से बेटा आपके पेपर में एक लॉन्ग क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है, इस बार भी पूछा जाएगा, तो आप इसे बिल्कुल भी मिस मत करना। एक इंपॉर्टेंट बात, जो ये सेशन अगर आपको पसंद आया तो आप लाइक करें और आंसर को कमेंट जरूर करना और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा दोस्तों तक जरूर शेयर करना, यानी शेयर फॉर केयर, यानी हम अपने दोस्तों की अगर केयर करते हैं तो उन तक ये वीडियो जरूर पहुंचाएंगे। क्लियर? ठीक है, तो उम्मीद करता हूं ये सारी बातें आप अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करेंगे। तो इन्हीं अच्छी अच्छी बातों के साथ आप pathshala 247 चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि अगली वीडियो आपको इस प्रकार की और भी मिल सके। क्लियर? ठीक है, तो थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत। Thank you.